Hello everyone, welcome to the study concept. Madhya Pradesh की इस जीके सीरीज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। mppsc 2020 से जो मध्यप्रदेश की लोक सेवा आयोग की जो परीक्षा है उसमें जो कंटेंट पूरा सिलेबस बदला है उसके अकॉर्डिंगली मैं इस वीडियो सीरीज को शुरू कर रहा हूं, जिसमें कि मैं पहला वीडियो आपके सामने लेके आया हूं, जिसमें कि मध्यप्रदेश की जो संवैधानिक संस्थाएं हैं, ठीक है ना, जैसे कि हुआ राज्यपाल हुआ, मुख्यमंत्री, मंत्रिमंडल, विधानसभा, जो कि मध्यप्रदेश के सिलेबस में, mppsc के सिलेबस में ऐड हुआ है, उसके अकॉर्डिंगली ये मैं शुरू कर रहा हूँ। तो इसमें पहला वीडियो है मध्यप्रदेश के में राज्यपाल की क्या भूमिका होती है, राज्यपाल की नियुक्ति कैसे की जाती है और राज्यपाल की शक्तियाँ क्या-क्या हैं, उसके बारे में इसमें आपको पूरी जानकारी मिलेगी। तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें और अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आता है तो आप इस वीडियो को लाइक करें और साथ में अपने सभी ग्रुप्स में इसको शेयर करें, जिससे कि अन्य आपके जो भी कलीग्स हैं वो उसको देख पाएँ। और साथ ही साथ मेरे स्टडी कॉन्सेप्ट चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ में एक बेल आइकन दिया होगा उसको जरूर क्लिक करें, जिससे कि ये जो जितना भी मैं वीडियो बनाऊंगा उन सभी के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। ऑल नोटिफिकेशन के साथ में आपको इसको सब्सक्राइब करना है और सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलेंगे और सारे वीडियोस आप देख पाएंगे। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए मैं इस वीडियो को, जिसमें कि राज्यपाल के बारे में जानकारी है, मैं शुरू कर रहा हूं। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। पहला जो पॉइंट है वो है, पढ़ते हैं इसको, भारत के संविधान में राज्य सरकार की, राज्य जो सरकार है, ठीक है ना, उसी तरीके से परिकल्पना की गई है जैसे कि केंद्र की है। सेंट्रल गवर्नमेंट में जिस तरीके से व्यवस्थाएं होती हैं उसी तरीके से राज्य सरकार की भी वो सारी व्यवस्थाएं इसमें रहती हैं। इसे संसदीय व्यवस्था कहते हैं, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ये जो व्यवस्था है ये संसदीय व्यवस्था कहलाती है। ये जो संसदीय व्यवस्था है इसको अपन इस तरीके से समझ सकते हैं ये, और ये संविधान के छठे भाग में, जो संविधान लिखा गया उसके छठवें भाग में राज्य सरकार के बारे में बताया गया है। जो राज्य सरकार है जिसके अंतर्गत हम अभी राज्यपाल के बारे में पूरी जानकारी लेंगे कि राज्यपाल की शक्तियां क्या हैं, राज्यपाल की नियुक्ति कैसे की जाती है, उसके बारे में पूरी जानकारी अब आगे अपन लेंगे। तो ये संविधान के छठवें भाग में राज्य सरकार के बारे में बताया गया है। ये आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आपको ऐसे ही समझना होगा, ठीक है ना। इसको मैं हाईलाइट कर देता हूँ, ठीक है ना। ये संविधान के छठवें भाग में राज्य सरकार के बारे में बताया गया है, ठीक है। इसको आपको समझना है ऐसे ही, ठीक है। अगला जो पॉइंट है उसमें संविधान के छठवें भाग के जो अनुच्छेद हैं एक सौ तिरपन से लेके एक सौ सत्तावन तक, इसमें राज्य की कार्यपालिका के बारे में बताया गया है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आपको ऐसे ही समझना होगा, ठीक है ना। संविधान का जो छठवां भाग है इसमें अनुच्छेद एक सौ तिरपन से लेके एक सौ सड़सठ तक, ठीक है, इसमें राज्य कार्यपालिका के बारे में बताया गया है, ठीक है। और राज्य कार्यपालिका में क्या क्या आता है? राज्यपाल, मुख्यमंत्री, मंत्रिपरिषद और राज्य के महाअधिवक्ता। महाअधिवक्ता कौन? जो जनरल एडवोकेट होते हैं राज्य की तरफ से, जो कि सरकारी वकील होते हैं, वो सब इसमें शामिल होते हैं, ठीक है ना। तो ये अनुच्छेद संविधान के छठवें भाग के अनुच्छेद एक सौ तिरपन से लेके एक सौ सड़सठ तक राज्य पालिका के अंतर्गत में ये सारी चीजें आती हैं। कौन कौन से? राज्यपाल, मुख्यमंत्री, मंत्रिपरिषद और राज्य का महाअधिवक्ता, ठीक है, जनरल एडवोकेट जनरल, ठीक है। अगला जो पॉइंट है वो है राज्यपाल राज्य की कार्यकारी प्रमुख जो होता है, ठीक है ना, उसका ये संवैधानिक मुखिया कहलाता है, ठीक है, राज्य की कार्यकारी प्रमुख कहलाता है, ठीक है ना। जो राज्यपाल है राज्य की जो संवैधानिक संस्था है उसका ये मुखिया कहलाता है। राज्यपाल केंद्र की सरकार के प्रतिनिधि के रूप में कार्य करता है। जो केंद्र सरकार है, ठीक है ना, उसके रिप्रेजेंटेटिव के रूप में राज्यपाल राज्य में कार्य करता है, ठीक है। और इस तरह राज्यपाल की जो कार्यालय की जो भूमिका होती है वो दोहरी भूमिका होती है। दोहरी भूमिका यानी कि वो राज्य के लिए भी काम करता है, ठीक है ना, स्टेट के लिए और सेंट्रल, ठीक है ना, केंद्र के लिए, ठीक है ना। सेंट्रल जो गवर्नमेंट है, क्योंकि उसका रिप्रेजेंटेटिव कहलाता है ये, तो उसके लिए भी ये काम करता है। तो राज्य राज्यपाल की जो भूमिका होती है वो दोहरी होती है, ठीक है ना, दोहरी भूमिका वो निभाता है। अगला जो पॉइंट है, सामान्यतः ये जो राज्यपाल होता है ये प्रत्येक राज्य में सिर्फ एक ही होता है, लेकिन सातवां जो संविधान संशोधन किया गया, ठीक है ना, कब किया गया? 1956 में, ठीक है ना। उसके धारा के अनुसार एक ही व्यक्ति दो या दो से अधिक राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है। जैसे कि अभी पिछले दिनों में हुआ था मध्य प्रदेश में, और मध्य प्रदेश की जो राज्यपाल थी वो अपने उत्तर प्रदेश की भी राज्यपाल उसको नियुक्त किया गया था, आनंदीबेन पटेल। इस तरीके से एक राज्यपाल दो राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है, ठीक है ना। तो कोई एक व्यक्ति को दो राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है, और ये सातवें संविधान संशोधन अधिनियम 1956 की धारा के अनुसार किया जाता है। आइए अब समझ लेते हैं राज्यपाल की नियुक्तियां, ठीक है ना। राज्यपाल का जो चुनाव है ना तो वो सीधे आम लोगों के द्वारा किया जाता है, ये तो आपको जानकारी है, क्योंकि इसमें आम लोगों का कोई भी इसमें दायित्व नहीं होता, आम लोग इसमें पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। जब राज्यपाल का चुनाव होता है, राज्यपाल को कैसे किया जाता है, सीधे की सीधे केंद्र सरकार के द्वारा लाया जाता है, उसके बारे में जानकारी मैं आगे आपको और दूंगा। और ना ही ये कोई विशेष रूप से गठित निर्वाचन मंडल के द्वारा इसका चुनाव कराया जाता है। यानी कि सीधी बात है कि राज्यपाल का चुनाव ना तो आम लोगों के चुनाव के द्वारा किया जाता है और ना ही किसी निर्वाचक मंडल के द्वारा चुनाव के द्वारा राज्यपाल नियुक्त किया जाता है।
बल्कि इसके विपरीत क्या होता है, ये ये जो governor है, राज्य के जो governor की नियुक्ति है, ये प्रत्यक्ष रूप से राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। जो केंद्र सरकार है, केंद्र सरकार में जो राष्ट्रपति हैं भारत के, जैसे कि भारत के राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति के द्वारा राज्यों में governor की नियुक्ति की जाती है, ठीक है ना। इसी कारण से इनको केंद्र सरकार के प्रतिनिधि भी कहा जाता है, यानी कि ये केंद्र सरकार के रिप्रेजेंटेटिव के रूप में भी इनको माना जाता है और केंद्र सरकार का के, के ही द्वारा ये जो उनकी बातें होती हैं वो रखते हैं राज्य में और उसको फॉलो करते हैं। तो इनको इसी कारण से केंद्र सरकार के प्रतिनिधि भी कहा जाता है, उनका रिप्रेजेंटेटिव भी कहा जाता है। अगला जो पॉइंट है, जब संविधान का निर्माण किया जा रहा था उस समय जो उसकी जो मसौदा की जो समिति थी, ठीक है ना, जो समिति इसका मसौदा बना रही थी, इसका पूरा प्रारूप बना रही थी, उस समय यह निर्णय संविधान सभा पर ही, जो संविधान की सभा है उस पर ही छोड़ दिया गया था कि देश के राज्यपाल का जो चुनाव है, ठीक है ना, वो चुनाव कराना चाहिए या फिर इसका नामांकन, इसका रजिस्ट्रेशन कराना चाहिए। तो ये पूरा का पूरा जो निर्णय है ये संविधान सभा पर छोड़ा गया था, ठीक है ना, कि इसका जो राज्यपाल का चुनाव का जो नियुक्ति है वो किस रूप में की जानी चाहिए। अगले पॉइंट में पूरा क्लियर हो जाएगा, क्योंकि इस इस विषय पर संविधान सभा का जो मानना था कि राज्यपाल का चयन चुनाव के द्वारा की जानी चाहिए, क्योंकि इसकी जो मसौदा जब बनाया जा रहा था, संविधान का निर्माण किया जा रहा था, तो मसौदा समिति ने ये निर्णय लिया था कि संविधान सभा इसके बारे में पूरा का पूरा निर्णय करे। तो संविधान सभा ने ये माना कि राज्यपाल का जो चयन है, ठीक है ना, जो चुनाव है, वो चुनाव के द्वारा इसको, इनको लाना चाहिए राज्यपाल को। लेकिन परंतु जब राज्यपाल और मुख्यमंत्री ये दोनों की शक्तियों के बीच में टकराव की आशंका होने के कारण इसको, इसका जो चुनाव है वो कराना उचित नहीं समझा, क्योंकि इसमें इन दोनों की शक्तियाँ आपस में टकराएँगी। क्योंकि जब मुख्यमंत्री होगा तो मुख्यमंत्री अपने मन की प्रतिनिधि को राज्यपाल के लिए चुनाव के लिए खड़ा कर, करेगा और हर पार्टी अपने अपने लेवल पर इलेक्शन के लिए राज्यपाल को खड़ा करेगी और कभी उनकी शक्तियाँ, दोनों की शक्तियों का जो टकराव होगा उससे काफी कुछ जो विसंगतियाँ हैं वो उत्पन्न होने की संभावना थी। इस कारण से राज्य में राज्यपाल का जो नियुक्ति थी वो नामांकन की प्रणाली से ही इसको किया गया, ठीक है ना। तो उस समय नामांकन की प्रणाली को जन्म दिया, ठीक है। तो इसका रजिस्ट्रेशन होता था, ठीक, सिर्फ अब रजिस्ट्रेशन होता है, इसका इलेक्शन नहीं होता।
आइए अब समझते हैं राज्यपाल से संबंधित जो संवैधानिक प्रावधान है वो क्या क्या है। तो जो पहला पॉइंट है, भारतीय संविधान में जो भाग छह है, ठीक है ना, वो देश के संघीय ढांचे के महत्वपूर्ण हिस्से यानी कि राज्य से संबंधित है। ये आपको समझना होगा, इसमें इसको हाईलाइट करता हूँ। भारतीय संविधान का जो भाग छह है, ठीक है ना, ये राज्य से संबंधित है, ठीक है, इसको आपको ऐसे ही समझ आप समझना है। भारतीय संविधान का जो भाग छह है वो राज्य से संबंधित है, ठीक है ना, और संविधान के अनुच्छेद एक सौ बावन से लेके दो सौ सैंतीस तक राज्य से संबंधित विभिन्न प्रावधानों का इसमें उल्लेख किया गया है, ठीक है ना। और ये राज्यपाल के संबंधित जो संबंधित जो संवैधानिक प्रावधान है उसके बारे में इसमें उल्लेख है, ठीक है। अगला जो पॉइंट है अनुच्छेद एक सौ तिरपन, ये आपको ध्यान रखना है। अनुच्छेद एक सौ तिरपन के मुताबिक देश में प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा, ठीक है ना। जो देश में टोटल कितने अभी राज्य हैं, टोटल 28 स्टेट हैं, ठीक है ना, और 9 केंद्र शासित प्रदेश हैं अभी इस समय, ठीक है ना। क्योंकि इससे पहले जब जम्मू और जम्मू कश्मीर को तीन सौ सत्तर धारा खत्म हुई और पैंतीस ए को खत्म किया गया, तो उस समय उस राज्य को केंद्र शासित प्रदेश के दो भागों में विभाजित कर दिया गया, नहीं तो इससे पहले इसमें 29 राज्य थे और टोटल 7 केंद्र शासित प्रदेश थे। लेकिन अब उसमें से जम्मू कश्मीर में एक लद्दाख और एक जम्मू कश्मीर, दो केंद्र शासित प्रदेश और निकले, तो जब पैंतीस ए और 370 खत्म हुए तो अब टोटल 28 राज्य बचे राज्य हैं और 9 केंद्र शासित प्रदेश हैं, ठीक है ना। तो राज्य के देश के प्रत्येक राज्य में एक राज्यपाल होगा इसमें, और साथ ही साथ एक व्यक्ति, जैसे कि मैं आप पहले बता चुका हूं आपको, एक ही व्यक्ति दो या दो से अधिक राज्य का राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया जा सकता है। यानी कि एक व्यक्ति को राज्यपाल, दो राज्य का राज्यपाल बनाया जा सकता है इमरजेंसी लेवल पर, जब तक कि वहां पे कोई अन्य व्यक्ति राज्यपाल बन के नियुक्त नहीं होता है। तो ये प्रावधान संविधान में रखा गया है। अगला पॉइंट, अनुच्छेद 155 के अनुसार राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। ये आपको ध्यान रखना है, इसमें कौन से अनुच्छेद में क्या क्या होता है, तो ये अनुच्छेद ही बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद 155 के अनुसार राज्य में जो राज्यपाल की नियुक्ति है वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। अगला पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, संविधान के अनुसार राज्यपाल राज्य के संवैधानिक प्रमुख और प्रतिनिधि के रूप में कार्य करता है, ठीक है ना। जो राज्यपाल है वो जो स्टेट है, ठीक है ना, जैसे कि मध्यप्रदेश है, तो मध्यप्रदेश का ये वो संवैधानिक प्रमुख कहलाता है, यानी कि मुखिया कहलाता है वो, ठीक है ना, और उसके प्रतिनिधि के रूप में भी ये कार्य करता है। वह भारतीय राजनीति की संघीय प्रणाली का हिस्सा है। संघीय प्रणाली जो भारतीय राजनीति में बनाई गई है, ठीक है ना, उसका हिस्सा है तथा संघ और राज्य सरकारों के बीच में एक पुल का काम करता है। संघ मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है ना, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है और state government, जो state government है, ठीक है ना, उसके बीच में ये एक पुल का, एक ब्रिज का काम करता है और दोनों के बीच में ये संवाद स्थापित करवाता है। ये आपको ध्यान रखना है। संविधान के अनुसार राज्यपाल राज्य का संवैधानिक प्रमुख यानी कि मुखिया कहलाता है और एक प्रतिनिधि के रूप में कार्य करता है और संघीय प्रणाली का ये हिस्सा कहलाता है और संघ और राज्य के बीच में एक ब्रिज का काम ये करता है। अगला पॉइंट, राज्यपाल की नियुक्ति के लिए जो इंपॉर्टेंट है वो क्या है, ठीक है ना। संविधान के अनुच्छेद एक सौ सत्तावन और अनुच्छेद एक सौ अट्ठावन में राज्यपाल के पद हेतु आवश्यक पात्रता यानी कि एलिजिबिलिटी निर्धारित की गई है। मतलब राज्यपाल किस बेसिस पे वो एलिजिबल होगा कि वो उस स्टेट का राज्यपाल बन सकता है, वो क्या है, वह भारतीय नागरिक हो यानी कि भारत का वो नागरिक हो, ठीक है ना, उसकी उम्र कम से कम 35 वर्ष हो, ठीक है ना, 35 वर्ष की उम्र होनी चाहिए। वह ना तो संसद के किसी सदन का सदस्य हो और ना ही राज्य की विधायिका हो, यानी कि ना ना वो राज्य में किसी किसी भी आ, कोई विधेयक कोई विधायक बने, ठीक है ना, यानी कि ना वो एमएलए होना चाहिए और ना ही वो एमपी होना चाहिए। संसद के किसी भी सदन यानी कि ना लोअर ना लोअर हाउस में, ना लोअर हाउस में और ना अपर हाउस में, दोनों हाउस में से किसी एक में भी वो सदस्य नहीं होना चाहिए। और इसी तरीके से ना एमएलए होना चाहिए और जैसे कि बता चुका हूँ लोअर हाउस में यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी नहीं होना चाहिए, ना स्टेट में कहीं पे भी वो विधायक होना चाहिए। ये उसकी एलिजिबिलिटी है, ठीक है ना। और किसी भी लाभ के पद पर वो आसीन ना हो, वो सब वही व्यक्ति संविधान राज्यपाल की पद हेतु पात्र कहलाता है। अगला जो पॉइंट है संविधान के अनुच्छेद एक में, मैं बार बार कह रहा हूं जितने भी अनुच्छेद हैं बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस क्वेश्चन इन्हीं पर बनेंगे। तो ऑल these are जितने भी अनुच्छेद जो आर्टिकल दिए गए हैं इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, तो इनको आपको ऐसे ही याद करना है। क्वेश्चंस अनुच्छेदों पर ही आएंगे कि किस अनुच्छेद में राज्यपाल को क्या अधिकार मिला है। तो संविधान के अनुच्छेद एक सौ तिरपन में राज्यपाल को विवेकाधिकार की शक्ति प्रदान की गई है, अर्थात वह स्वविवेक से यानी कि खुद की बुद्धि का इस्तेमाल कर संबंधित कार्यों में मंत्री परिषद की सलाह लेने हेतु बाध्य नहीं होता। यानी कि कोई भी ऐसे कार्य जो उसके संबंधित हों उसमें जरूरी नहीं है कि वो कैबिनेट, ठीक है ना, जो राज्य का कैबिनेट है, मुख्यमंत्री हैं या फिर जो मंत्री हैं, उनकी सलाह के लिए वो बाध्य नहीं होता है, ठीक है। वो अपने मन से, अपने स्वविवेक से भी उस पर वो निर्णय ले सकता है। राज्यपाल को निम्नलिखित विवेकाधीन शक्तियां प्रदान की गई हैं, यानी कि राज्यपाल स्वविवेक से कौन-कौन से कार्य कर सकता है उसकी शक्तियां भी इसमें प्रदान की गई हैं। अगली स्लाइड में हम उसके बारे में चर्चा करेंगे।
जो शक्तियाँ उसमें पहली शक्ति, जब इलेक्शन होता है तो इलेक्शन के दौरान में अगर किसी भी दल को पूर्ण बहुमत नहीं मिलता है, ठीक है ना, किसी को कम सीट मिलती है और किसी को यानी कि मिली-जुली मिली-जुला बहुमत मिलता है, ठीक है ना, तो उसका उस समय जब किसी को पूर्ण बहुमत नहीं मिलता है तो राज्यपाल मुख्यमंत्री के चयन अपने विवेक का उपयोग कर सकता है, यानी कि वो अपने विवेक का उपयोग कर मुख्यमंत्री का चयन कर सकता है, ठीक है। जैसे कि किसी एक भी पर्टिकुलर को अगर 100 सीट मिली है फॉर एग्जांपल, किसी किसी एक दल को, फॉर एग्जांपल स्टार एक दल है, उसको 100 सीट मिली है और एक एक्स वाई जेड दल है उसको 99 90 सीट मिली है और टोटल जो सीट चाहिए होती है चाहिए वो चाहिए 105, ठीक है ना। और अन्य जो निर्दलीय हैं निर्दलीय हैं उन निर्दलियों को 5 सीट मिल गई, ठीक है। तो इसमें क्या है ना, ना इसको पूरा का पूरा बहुमत मिला, ना इस दल को पूरा बहुमत मिला। टोटल बहुमत के लिए 105 की आवश्यकता थी, लेकिन बहुमत नहीं मिला। तो यहाँ पर राज्यपाल मुख्यमंत्री के चयन हेतु अपने विवेक का उपयोग कर, इस शक्ति का उपयोग कर सबसे ऊँचे दल को, जिसकी सबसे हाईएस्ट सीट है, उसको इनवाइट कर सकता है मुख्यमंत्री अपनी सरकार बनाने के लिए, ठीक है। अगली जो शक्ति है राज्यपाल के पास, किसी दल को बहुमत सिद्ध करने के लिए कितना समय दिया जाना है, ठीक है ना, ये राज्यपाल के स्वयं के विवेक पर निर्भर करता है। वो चाहे तो 10 दिन दे, वो चाहे तो 20 दिन दे, वो चाहे तो पूरा महीना भर दे दे, ठीक है ना, 30 दिन दे दे। तो ये राज्यपाल के स्वयं के विवेक पर निर्भर करता है, ये राज्यपाल को ये शक्ति दी गई है, ठीक है ना। वो किसी भी दल को कितना भी समय दे सकता है उसके विवेक के अनुसार। अगली जो शक्ति दी गई है आपातकाल। जब राज्य में कभी आपातकाल का समय आता है तो आपातकाल के दौरान वह मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य नहीं होता है। ये शक्ति भी राज्यपाल को दी गई है। जब आपातकाल होता है, कोई ऐसी इमरजेंसी आ जाती है, उस इमरजेंसी के समय में वो कैबिनेट की सलाह मानने के लिए बाध्य नहीं होता है और ऐसे समय में वो राष्ट्रपति के प्रतिनिधि के रूप में कार्य करता है और राज्य का वास्तविक शासक बन जाता है, यानी कि राज्य में राष्ट्रपति शासन लगा देता है वो, ठीक है ना। और इस समय वो ना कैबिनेट के बारे में, कैबिनेट से कोई एडवाइस लेता है ना कुछ लेता है। तो ये शक्ति उसको दी गई है राज्यपाल को, ठीक है। अगला जो पॉइंट है वो है राज्यपाल की भूमिका। राज्यपाल की क्या भूमिका होनी चाहिए राज्य में, उसके बारे में इसमें वर्णन किया गया। तो जो पहला पॉइंट है, प्रत्येक राज्य का राज्यपाल वहां की लोकतांत्रिक रूप में चुनी गई सरकार के संचालन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जब इलेक्शन होता है, इलेक्शन के बाद में जब वहां पे गवर्नमेंट फॉर्म होती है किसी भी स्टेट में, तो उस समय ये लोकतांत्रिक रूप से जो भी सरकार आती है, ठीक है ना, उस सरकार के संचालन में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है राज्यपाल। संविधान, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक से लेकर एक सौ बासठ तक राज्यपाल की भूमिका का वर्णन है। ये आपको ध्यान रखना है। संविधान का कौन सा अनुच्छेद? अनुच्छेद एक सौ तिरपन से लेके एक सौ बासठ तक राज्यपाल की भूमिका का वर्णन किया गया है। अगला पॉइंट, राज्य में जो राज्यपाल की जो भूमिका होती है वो सीधे के सीधे जिस तरीके की देश में राष्ट्रपति की जो भूमिका होती है, ठीक है ना, भारत के बारे में देखा जाए तो भारत में जैसे भारत का राष्ट्रपति होता है, ठीक है ना, क्योंकि वो देश होता है पूरा और ये स्टेट है, राज्य। तो जिस तरीके से पूरे देश में राष्ट्रपति की जो कार्यशैली होती है, जो भूमिका होती है, उसी तरीके से राज्य में राज्यपाल की भूमिका होती है, ठीक है। राज्यपाल सामान्यतः राज्य के लिए राष्ट्रपति जैसी ही भूमिका का निर्वाह करता है, ठीक है। राज्यों में वो राष्ट्रपति की जो भूमिका पूरे देश के लिए होती है, उसी तरीके से राज्यपाल की राज्य के लिए होती है। अगला पॉइंट, राज्यपाल के कार्यों को मुख्यतः चार भागों में विभाजित किया गया है: कार्यकारी, विधायी, वित्तीय और न्यायिक। ये चार भाग हैं जिसमें कि जिसके बारे में आगे आपको पूरी जानकारी अगली स्लाइड में मिलेगी। तो ये चार भाग हैं, इनमें इस इन चार भागों में राज्यपाल के कार्यों को विभाजित किया गया है: कार्यकारी, विधायी, वित्तीय और न्यायिक। पहला जो कार्य होता है राज्यपाल का वो है कार्यकारी। इसके बारे में आगे बढ़ते हैं अपन। राज्य के संवैधानिक प्रमुख होने के नाते राज्यपाल की कई महत्वपूर्ण कार्य होते हैं, ठीक है ना। इसमें बहुमत प्राप्त हुआ जो दल होता है, ठीक है ना, उसके नेता को राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त करना, ठीक है ना, राज्य में मंत्रिमंडल का गठन करना, कैबिनेट का गठन होता है। सबसे पहले तो मुख्यमंत्री के रूप में राज्य राज्य की सरकार बना बनता है तो मुख्यमंत्री के रूप में उसको चुना जाता है। फिर उसके बाद में कैबिनेट का गठन होता है तो कैबिनेट की का गठन करवाता है, ठीक ना, मुख्यमंत्री की सहायता करता है। जो कैबिनेट का गठन होता है उसमें राज्यपाल मुख्यमंत्री की हेल्प करता है। साथ ही साथ राज्य में जो महाअधिवक्ता होता है, ठीक है ना, एडवोकेट जनरल होता है, और राज्य लोक आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की भी नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है, ठीक है ना। तो कौन कौन से कार्य? मुख्यमंत्री कैबिनेट बनाने में मदद करता है, एडवोकेट जनरल बना की और राज्य लोक आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है। अगला जो कार्य होता है वो राज्यपाल का, वो होता है विधायी, ठीक है ना। इसमें क्या राज्यपाल के पास में राज्य की विधानसभा की बैठक को किसी भी आपात स्थिति में स्थिति में बुलाने और किसी भी समय स्थगित करने का अधिकार होता है। यानी कि वो आपातकाल के समय में किसी भी समय में, चाहे वो रात हो दिन हो, इमरजेंसी में कभी भी वो बुला सकता है और बीच में उसको स्थगित भी कर सकता है। अगर कुछ विवाद बढ़ रहा है, कहीं ना कहीं कुछ संवेदनशीलता ज़्यादा बढ़ गई है, तो राज्यपाल उसको स्थगित भी कर सकता है, ठीक है ना। और साथ ही साथ उसे दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाने का भी अधिकार होता है। दोनों सदन यानी कि लोअर और अपर, ठीक है ना। ये दो सदन होते हैं हर जगह, चाहे स्टेट हो या फिर केंद्र हो। केंद्र में राष्ट्रपति, ठीक है ना, तो वहां पे भी लोअर हाउस और अपर हाउस होता है। लोअर हाउस केंद्र में लोकसभा है और अपर हाउस राज्यसभा है, ठीक है ना। और इसी तरीके से यहाँ पर विधान परिषद और विधानसभा, ये दो हाउस होते हैं विधानसभा में। तो उसमें जो विधान परिषद है वो अपर हाउस कहलाता है, ठीक है ना, विधान परिषद, ठीक है ना, ये क्या कहलाता है अपर हाउस, ठीक है। और विधानसभा, ठीक है ना, ये ये कहलाता है लोअर हाउस। इसको आपको ऐसे समझना पड़ेगा। तो क्या दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाने का अधिकार भी विधान राज्यपाल के पास में है, governor के पास में है, ठीक है ना। उसे राज्य विधानसभा पारित किए जाने वाले किसी भी विधेयक को रद्द, यानी कि राज्य में कोई भी, राज्य की विधानसभा में कोई भी विधेयक अगर पारित होता है, ठीक है ना, और पारित होने के बाद में उसको आखिरी में रा, राज्यपाल का ही उसमें हस्ताक्षर होना जरूरी होते हैं, तो वो उसको, उस विधेयक को रद्द करने, ठीक है ना, और समीक्षा के लिए वापस भेजने तथा राष्ट्रपति के पास में भेजने का अधिकार भी राज्यपाल के पास में होता है। यानी कि अगर उसको लगता है कि ये विधेयक में कुछ गड़बड़ी है तो वो उसको रद्द भी कर सकता है और उसको वो समीक्षा के लिए, यानी कि दोबारा से इस पर गौर किया जाए, वो गौर करने के लिए वापस विधानसभा में या फिर वो कैबिनेट में दोबारा से समीक्षा करने के लिए भेज सकता है। साथ ही साथ केंद्र सरकार के पास में राष्ट्रपति, जो केंद्र में राष्ट्रपति हैं, उनके पास में भी इसको आ, समीक्षा के लिए भेजने का अधिकार राज्यपाल के पास में होता है। इसका अर्थ है कि राज, राज्य की जो विधानसभा का कोई भी विधेयक है वो राज्यपाल की अनुमति के बिना पारित नहीं किया जा सकता। यानी कि आखिरी में जब कोई विधेयक पारित होता है तो पारित होने के बाद में सबसे आखिरी में राज्यपाल के हस्ताक्षर होना उसमें अति आवश्यक है। राज्यपाल के हस्ताक्षर के बाद में ही वो विधेयक या फिर वो कानून बन पाता है, ठीक है। तो उसकी, इसलिए उसकी अनुमति के बिना वो पारित नहीं किया जा सकता। राज्य में आपातकाल के दौरान किसी भी प्रकार का अध्यादेश जारी करना भी राज्यपाल का कार्य होता है। यानी कि कोई आपातकाल लगता है तो उस समय जो अध्यादेश जारी करता है वो भी राज्यपाल ही करता है, ठीक है ना, ये आपको ध्यान रखना है। अगला जो कार्य होता है वो राज्यपाल का वो वित्तीय है, ठीक है ना। टोटल चार भागों में इसको विभाजित किया गया, तो ये तीसरा कौन सा है, वित्तीय है। तो राज्यपाल का कार्य ये सुनिश्चित करना भी होता है कि वो वार्षिक वित्तीय विवरण जो राज्य का बजट है, ठीक है ना, को राज्य विधान मंडल के सामने रखा जाए, राज्य विधान मंडल के सामने रखा जाए, ये सुनिश्चित करना भी राज्यपाल का कार्य होता है, ठीक है ना। साथ ही किसी भी धन विधेयक को विधानसभा में उसकी अनुमति के बाद में प्रस्तुत किया जा सकता है। यानी कि राज्यपाल की जब अनुमति होती है उसके बाद ही धन विधेयक है ना विधानसभा में प्रस्तुत किया जाता है। पंचायतों एवं नगर पालिकाओं की वित्तीय स्थिति को हर पाँच वर्ष बाद समीक्षा के लिए राज्यपाल राज्य वित्त आयोग का गठन करता है, ठीक है ना। इसके लिए पंचायत और नगर पालिका की वित्तीय स्थिति के लिए हर पाँच वर्ष बाद में, ठीक है ना, राज्य वित्त आयोग का गठन राज्यपाल ही करता है। आखिरी कार्य राज्यपाल का होता है वो है न्यायिक, ठीक है ना। तीन हो गए, ये चौथा है न्यायिक। इसमें क्या, राज्यपाल जो है वो न्यायिक कार्यों के लिए राज्य के उच्च न्यायालय के साथ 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 विचार कर जिला निधो जो जिला में जो न्यायाधीश हैं उनकी नियुक्ति, स्थानांतरण, पदोन्नति के संबंधी में निर्णय भी इसमें शामिल होते हैं न्यायिक में, ठीक है ना। जो जिले में जो जज होते हैं उनकी नियुक्ति करना, उनका ट्रांसफर करना, उनका प्रमोशन देना, ये भी राज्यपाल के अधिकार के अंदर अंतर्गत आते हैं, ठीक है ना। राज्य के न्यायिक आयोग से जुड़ी हुई जितनी भी नियुक्ति होती है वो राज्यपाल के माध्यम से ही की जाती है, ठीक है ना। राज्य का जो राज्यपाल होता है वही न्यायिक व्यवस्था का मुखिया कहलाता है और उन्हीं के माध्यम से न्यायाधीशों की और उनकी नियुक्ति, उनकी स्थानांतरण, उसकी पदोन्नति और अन्य आयोगों का गठन भी, आयोगों से जुड़ी जितनी भी नियुक्ति होती है वो राज्यपाल के द्वारा की जाती है। तो ये था पूरा राज्यपाल के बारे में जानकारी जो मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से दी, ठीक है। और आपको ये वीडियो कैसा लगा, पसंद आया है तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, जिससे कि मैं आने वाले समय में जितनी भी वीडियोस अभी लेके आ रहा हूँ, जो कि MPPSC 2020 की जो नया सिलेबस आया है, new syllabus, जो new syllabus आया है उसके अकॉर्डिंगली मैं ये सारे सारा कंटेंट जो संवैधानिक व्यवस्था है उसके बारे में जो नया कंटेंट ऐड हुआ है, तो उन सभी पर एक छोटे-छोटे वीडियो आधे घंटे के मैं आपके सामने लेके आऊँगा, जिसमें कि मैं वो सारी पॉइंट्स रखूँगा जो कि आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। तो लगातार आप मेरी वीडियोज़ के साथ में बने रहें और सारी वीडियोज़ मेरे देखते रहें और साथ ही साथ आप इनको शेयर भी करें, ठीक है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, स्टडी कॉन्सेप्ट को ऑल नोटिफिकेशन के साथ में बेल आइकन में, जिससे कि सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो इसी के साथ मैं अपना ये वीडियो समाप्त करता हूँ। अगला वीडियो लेकर फिर हाजिर होऊंगा। लगातार मेरे चैनल के साथ में जुड़ते रहें। जितने भी वीडियोस हैं वो सब लगातार आप मेरी प्ले लिस्ट से देख सकते हैं। तो प्ले लिस्ट से आपको सारे के सारे जितने भी वीडियोज हैं वो आपको मिल जाएंगे और उससे आप मध्यप्रदेश के सभी एग्जाम्स के बारे में तैयारी में आपको मदद मेरी इन वीडियोज़ के माध्यम से मिलेगी। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। अगला वीडियो मैं बहुत ही जल्दी आपके सामने लेके आऊँगा मध्यप्रदेश की संवैधानिक व्यवस्था के लिए।